हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel genius study 2.0 channel पर। तो सभी फ्रेंड्स का welcome है। तो बहुत बहुत सभी फ्रेंड्स का मैं welcome करना चाहूँगा, क्योंकि इस चैनल पे आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है साढ़े सात बजे से। और सभी फ्रेंड्स जुड़ जाइए, आप लोग फटाफट से आप सभी जुड़ जाएंगे। टिल्लू आ, मिस्टर अमित, बहुत बहुत welcome है सभी फ्रेंड्स का, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel genius study 2.0 पर। तो सभी फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक एंड शेयर करेंगे और उसके बाद क्या करते हैं, हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फटाफट से आप लोग वीडियो को सबसे पहले लाइक एंड शेयर करिए। सभी फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक एंड शेयर करेंगे और फिर हम बहुत ही धमाकेदार क्लास होगी, तो सभी फ्रेंड्स फटाफट से शेयर करना है। मोस्ट welcome है सभी फ्रेंड्स का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी फ्रेंड्स को। मम्मी पापा की जान, गुड इवनिंग सर, welcome है बिल्कुल। तारना चौधरी जी गुड इवनिंग। राधिका सिंह जय हिंद सर, जय हिंद। ओके, तो फ्रेंड्स फटाफट से आप लोग वीडियो को शेयर करिए फटाफट से सभी स्टडी ग्रुप में, और फिर हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। बहुत ही धमाकेदार क्लास होगी, तो सभी फ्रेंड्स को क्लास को पूरा देखना है लास्ट तक, और बहुत ही मज़ा आने वाला है क्लास में, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं इस क्लास में। आर्मी जाट आर के जी जय हिंद, बिल्कुल। बिलाल खान जी बहुत अच्छा, गुड इवनिंग आपको भी। तो फटाफट से सभी फ्रेंड्स शेयर करिए। Mister Chandan ji, Radhika Singh good evening आपको भी। रेशमा मैम की लाडो आरती। <laughs> तो फ्रेंड्स फटाफट से आप लोग शेयर करिए पहले। जीएसटी राजपूत जय हिंद सर, ओके। आप सभी के नाम इतने प्यारे प्यारे हैं ना कि पढ़ने, पढ़ते ही बहुत अच्छा लगता है। अच्छा संजना कुमारी जी बिल्कुल भूले किसी को नहीं है, सभी फ्रेंड्स का welcome है। और इस चैनल पर, ये चैनल आप सभी का है genius study 2.0। तो फटाफट से आप सभी लोग अपने चैनल को शेयर करिए और फिर हम उसके बाद, हम तो एक आपके तरह क्या है, आपको पढ़ाने का काम है मेरा चैनल तो आप सभी का है, तो आप लोग फटाफट से शेयर करिए और फिर हम स्टार्ट करते हैं धमाकेदार क्लास के साथ। तारना चौधरी, रेशमा मैम की लाडो, अच्छा आपका नेट नहीं चलता है। बहुत अच्छा mister Chandan ji, hello welcome है। त्रिवेदी कुमार। तो चलिए फ्रेंड्स हम भी स्टार्ट करते हैं आप सभी की क्लास बहुत ही अच्छी तरीके से। फटाफट से हमारा पीडीएफ ओपन होने जा रहा है आप सभी के स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, आप सभी फटाफट से बताएंगे इसका सही आंसर क्या है। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आज की क्लास में, एकदम मज़ा ही आने वाला है। शुभम द्विवेदी सर, दीदी नहीं क्लास है जी? नहीं दीदी क्लास में नहीं है, क्योंकि दीदी को भी तो रेस्ट चाहिए ना। आप सभी लोग, आप सभी हैं और दीदी इतना मेहनत करती हैं आपके लिए, तो आप सभी को रेस्ट भी मतलब चाहिए ना मैम को। हनी बिल्कुल मैम को भी रेस्ट चाहिए, इसीलिए मैं क्लास ले रहा हूँ और आप सभी लोग एंजॉय करेंगे। बहुत ही धमाकेदार क्लास में क्वेश्चन है, तो सभी लोग फटाफट से राइट आंसर बताएंगे। अनिल कुमार, राधे राधे। मम्मी <laughs> पापा की लाडो, क्या हुआ, रोइए मत। राम अवतार प्रजापति जी ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। ऑप्शन है क्या कि सीट वर्म जो है किस क्रम का दूसरा नाम है। क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ लेना, उसके बाद ही आंसर बताना। दिव्या प्रकाश, बिल्कुल मैम की तबीयत ठीक ठीक है, एकदम मस्त है, बस मैम को थोड़ा रेस्ट चाहिए था। तो आप लोग फटाफट से राइट आंसर बताइए। तारना चौधरी, खुशी सिंह जी गुड इवनिंग। अग्रसेन, आप लोग क्या आंसर बता रहे? आर्मी जाट आर के बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है कि सीट वर्म जो है किस क्रम का दूसरा नाम है। तो पहला आंसर सभी ने गलत बताया है, लेकिन सिर्फ आर्मी जाट आर के ने करेक्ट आंसर बताया है, पिन वर्ग, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। कौन सा option number A correct answer है। संजना कुमारी, मिस्टर चंदन जी, राम अवतार प्रजापति जी, सी नहीं, option number A right answer है। बहुत अच्छा, क्या बात है अर्जुन सिंह, बहुत अच्छा राइट आंसर। अच्छा बिल्कुल संजना जी आपने भी सही आंसर बताया है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर टू। आप सभी लोगों को इसीलिए बोलता हूँ ना कि ध्यान से क्वेश्चन को पहले पढ़िए, उसके बाद अपना राइट आंसर बताइए। और अगर आप फिर भी गलत बताते हैं तो उसके लिए मैं हूं और आपको सही आंसर बताऊंगा, ठीक है। मम्मी पापा की जान, <laughs> आपने इमोजी तो बहुत खतरनाक लगा रखा है। चलिए राइट आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर टू। लेग्यूमिनेसी कुल आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका सदस्य जो है उत्पादन करता है क्या? फटाफट से राइट आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर ध्यान से को ध्यान से पढ़ना, फिर राइट आंसर बताना। खुशी सिंह, तो बहुत अच्छा राइट आंसर दिया है कि लेग्यूमिनेसी जो है फ्रेंड्स ये कुल जो है आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे इसका सदस्य जो है उत्पादन करता है क्या? दालें उत्पादन करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। क्या बात है, बहुत अच्छा, सभी फ्रेंड्स ने करेक्ट आंसर दिया। शुभम द्विवेदी, क्या बात है। विवेक राजपूत, अनिश श्रीवास्तव, बहुत अच्छा, सभी फ्रेंड्स ने सही आंसर, बात है, बहुत अच्छी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर टू आप सभी के स्क्रीन पर, नहीं क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थ्री पूछ रहा है फ्रेंड्स, आप सभी बताएँगे कि इनमें से कौन, देख लिया आप लोगों ने आंसर, कोई बात नहीं, चलिए बताइए इनमें से कौन खाने योग्य कवक है। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताएँगे कि इनमें से कौन सा कवक है जो खाने योग्य है। मिस्टर चंदन जी चलिए राइट आंसर बताइए। आर्मी जाट आर के क्वेश्चन नंबर टू थ्री का राइट आंसर आप क्या बता रहे हैं? बिल्कुल बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल, कि इनमें से कौन सा कवक जो, कवक जो है खाने योग्य है, तो अगेरिक्स है, कौन सा? अगेरिक्स, यानी कि option number A right answer है। अश्विनी श्रीवास्तव। तो फ्रेंड्स फटाफट से आप लोग वीडियो को शेयर क्यों नहीं कर रहे? इतने अच्छे अच्छे आप सभी के लिए क्वेश्चन है, फिर भी आप लोग क्लास को शेयर बिल्कुल नहीं कर रहे। तो फटाफट से आप लोग क्लास को शेयर करिए फटाफट से फ्रेंड्स, क्योंकि आप सभी के लिए इतनी मेहनत करता हूं और आपका फर्ज बनता है वीडियो को शेयर करना। पी के गुप्ता, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप सभी इन पर है फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा? फाइव नहीं फोर है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाता है? चलिए फटाफट से राइट आंसर बताएंगे आप सभी कि निम्नलिखित में से वो कौन सा तत्व है जो पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण को बढ़ाता है। आर के आर आर्मी लवर्स, मैम को कुछ नहीं हुआ, मैम को बस रेस्ट की ज़रूरत थी, इसीलिए मैम आज रेस्ट कर रही हैं इस क्लास में और ये क्लास मैं करा रहा हूँ, ठीक है। तो फटाफट से आप सभी लोग राइट आंसर बताएंगे और आंसर बताने के साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना फ्रेंड्स। मिस्टर दीपाली यादव जी, नहीं दिलीप यादव जी, चलिए राइट आंसर बताइए। आर क्या लिखा? दिलीप कुमार आरा जिला, नमस्ते नमस्ते। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए कि निम्नलिखित से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाता है? तो आप लोग क्या बता रहे हैं answer? Option number B boron, बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्या बोरान करेक्ट आंसर है? आर्मी जाट आर के डी नहीं, option number B right answer है बोरान। दीपाली, अच्छा दीपाली जी सर, अच्छा चलिए कोई बात नहीं, राइट आंसर बताइए। Option number B right answer है बोरान। क्वेश्चन नंबर फोर का मिस्टर चंदन, क्या बात है, बहुत अच्छा, मम्मी पापा की जान। <laughs> ओह वर्षा गुप्ता जी, बहुत अच्छा। चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फ्रेंड्स हमारा फाइव आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताएंगे कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका जो है फ्रेंड्स ये किसका उपयोग करती है? बहुत ही क्वेश्चन है, सभी लोग फटाफट से राइट आंसर बताएंगे। अच्छा संजना कुमारी जी, अच्छा मैं बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूँ, तहे दिल से थैंक यू बोलना चाहूँगा आपको, क्योंकि आप सब इतने प्यारे प्यारे हैं इसीलिए। तो फटाफट से राइट आंसर बताइए। दिलीप कुमार आरा जिला, मैम कहीं नहीं, मैम तो अपने घर पे हैं और रेस्ट की ज़रूरत थी इसीलिए रेस्ट, क्योंकि वो डेली क्लासेस कराती हैं, चार चार क्लासेस, तो आपको पता है कि क्लासेस कराने में कितना मेहनत करनी पड़ती है, तो इसीलिए ये क्लास करा रहा हूँ। तो आप लोग फटाफट से राइट आंसर बताएंगे। तो ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका जो है फ्रेंड्स ये प्राय किसका उपयोग करती है? तो आप लोग बता रहे अगर ऑप्शन नंबर बी ग्लूकोज तो करेक्ट आंसर है। किसका? ग्लूकोज का। आर्मी जाट आर के, बहुत अच्छा, क्या बात है, सभी फ्रेंड्स ने करेक्ट आंसर दिया है।
<laughs> मम्मी पापा की जान, आपने तो बिल्कुल ही लंबा चौड़ा क्या बताए, कोई बात नहीं। चलिए right answer option number B glucose. चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए कि एक हवाई जहाज की लिफ्ट पर आधारित है क्या, कौन सा नियम आधारित होगा? चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए। अच्छा नेट नहीं चल रहा है राधिका सिंह जी, आप एक बार अपना नेट चेक कर लीजिए, शायद हो सकता है आपने छोटी वीडियो देख लिया होगा, शॉर्ट वीडियो जो होती हैं, और नेट आपका खत्म हो गया होगा, बट कोई नहीं। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताएंगे, अगर नेट है तो क्लास को एंजॉय के साथ करिए। तो एक हवाई जहाज की लिफ्ट जो फ्रेंड्स है किस पर आधारित है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है और इसके राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट है, बर्नौली के प्रमेय का नियम। किस पर? Option number B right answer है। ध्यान से बताना क्या बात है, बी <laughs> कि एक हवाई जहाज की लिफ्ट जो है बर्नौली के प्रमेय पर आधारित है। Option number B right answer friend. Shubham Dwivedi, Megha Sahu ji welcome है, बहुत अच्छा करेक्ट आंसर दिया है। राम अवतार प्रजापति, अर्जुन सिंह, इंडिया ए, क्या लिखा, इंदर कुमार जी। देखते फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर सेवन। चलिए बताइए, से बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा। टेप रिकॉर्डर को निम्न में से किसके पास नहीं रखा जाना चाहिए? आप कमेंट करके बताइए कि जो टेप रिकॉर्डर होता है ये निम्नलिखित में से किसके पास नहीं रखना चाहिए, फटाफट से बताइए आप लोग। अच्छा मम्मी पापा की जान <laughs> सर आपने हमें वेलकम नहीं किया, वेलकम तो आप सभी का है। मिस्टर दिलीप यादव जी बहुत अच्छा, चलिए राइट आंसर बताइए। तो आप बता रहे हैं किसके, चुंबक के पास। Option number B right answer है। क्या बात है, क्वेश्चन नंबर सेवन का बिल्कुल कि टेप रिकॉर्डर को जो है फ्रेंड्स ये निम्नलिखित में से किसके पास नहीं रखना चाहिए, तो चुंबक के पास। जहां अगर चुंबक होगा टेप रिकॉर्ड कर रखोगे तो वहां आपकी वॉइस जो होगी वो बिल्कुल सही से रिकॉर्ड नहीं हो पाएगी। Option number B right answer है। क्या बता रहे, चुंबक करेक्ट आंसर है, magnet, option number B right answer है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा आठ आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए कि इलेक्ट्रिक नहीं सॉरी फ्रेंड्स, चलिए बताइए कि इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक का इस्तेमाल प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है। चलिए बताइए, ऑप्शन है एयर, वाटर, नॉइज या क्या होगा ऊष्मीय। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए। अमित यादव छात्र नेता गुड इवनिंग वेलकम है। चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए। तो आप लोग बता रहे हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक का इस्तेमाल जो है फ्रेंड्स ये वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए प्रयोग किया जाता है। किसका? Option number A right answer है, यानी कि air. Option number A right answer है।
मिस्टर दिलीप यादव जी, बहुत अच्छा। स्टेवन यादव, वेल गुड इवनिंग आपको भी, बहुत अच्छा। सभी फ्रेंड्स वीडियो को शेयर करिए फटाफट से, अभी तक आप लोगों ने वीडियो को शेयर ही नहीं किया। चलिए इंदर कुमार जी, नेक्स्ट क्वेश्चन सोचिए मत। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा, नाइन। चलिए बताइए, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है इस क्लास में, तो आप लोग क्लास को लास्ट तक जरूर रुकना और लास्ट में अपना मतलब स्कोर शेयर करके जाना कि आपके कितने आंसर सही होते हैं, ठीक है। तो हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं नाइन कि इनमें से कौन सा ऊष्मा का सुचालक है लेकिन बिजली का कुचालक है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना, फिर राइट आंसर बताना। अच्छा, दिलीप कुमार आरा जिला, मेरा नाम क्या है? अच्छा, मेरा नाम, मेरा नाम कपूर तिवारी है। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, नाम के पीछे मत भागिए, काम के पीछे भागिए, क्योंकि काम करेंगे नाम होगा। <laughs> तो चलिए बताइए कि इनमें से कौन सा ऊष्मा का सुचालक है लेकिन बिजली का कुचालक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो सभी लोग का राइट आंसर आना चाहिए। तो आप लोग क्या बता रहे हैं? तो इसके राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन की, तो बिल्कुल अगर आप लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी अभ्रक, तो करेक्ट आंसर क्या, अभ्रक करेक्ट आंसर है, यानी कि option number D. Mister Chandan, option A नहीं, option number D right answer है, अभ्रक। विवेक राजपूत जी, आप लोग क्या बता रहे हैं कि इनमें से पूछ रहा है कौन सा सुचालक है लेकिन बिजली का कुचालक है, फिर भी आप लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, अभ्रक इसका राइट आंसर है, यानी कि option number D. Radhika Singh, बहुत अच्छा। ये आपका नाम क्या लिखा था, स्टेवन यादव, क्या लिखा आपका नाम भी बहुत स्पीड में चलने लगे हैं। स्वाति मौर्य जी, बहुत अच्छा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फ्रेंड्स हमारा नाइन नहीं, क्वेश्चन नंबर टेन है। चलिए बताइए कि अतिचालकता वह कंडक्टर है जिसकी मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग शून्य होगा क्या? चलिए बताइए फटाफट से। बिल्कुल mister Chandan ji next question है और राइट आंसर बताइए। राम अवतार प्रजापति जी, हाँ बिल्कुल की पापा, क्या लिखा, मम्मी पापा की जान, बिल्कुल आप दीजिए और बिल्कुल अच्छी तरीके से खिलाइए। और इसके राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर टेन की, तो अतिचालकता वह कंडक्टर है जिसका प्रतिरोध शून्य होगा क्या, जिसका प्रतिरोध शून्य होगा। Option number A right answer नहीं, option number C right answer है फ्रेंड्स। खुशी सिंह, विवेक राजपूत जी, Megha Sahu, option number C right answer है। सुधा, ए, क्या लिखा था, Shubham Dwivedi ji, C right answer है प्रतिरोध। सोचिए मत, बहुत अच्छा।
चलिए धीरज राजश्री जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा क्वेश्चन नंबर, चलिए बताइए कि छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स फटाफट से राइट आंसर बताइए, और आंसर तो आप लोग बता रहे हैं लेकिन वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स फटाफट से शेयर करिए, आपके लिए इतनी मेहनत और फिर आप लोग शेयर नहीं करेंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता है, हमारे इतने प्यारे स्टूडेंट होते हुए और शेयर ना करें। तो फटाफट से लाइक एंड शेयर करिए फ्रेंड्स, और फिर राइट आंसर बताइए कि छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहा जाता है। तो अगर हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह की राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, सियोकाइटस। कौन सा? सियोकाइटस, यानी कि option number C right answer friends. Swati Maurya ji बहुत अच्छा करेक्ट आंसर दिया है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा क्वेश्चन नंबर बारह है। चलिए राइट आंसर बताइए, केवल वह भाषा जिस कंप्यूटर समझ सकता है, बताइए कि केवल वह भाषा कौन सी है जिसे सिर्फ कंप्यूटर समझ सकता है। राइट आंसर बताइए, सही आंसर क्या होगा? सभी लोग का राइट आंसर आना चाहिए फ्रेंड्स। तो हम बात करें क्वेश्चन नंबर बारह की, तो केवल वह भाषा कौन सी है जिसे कंप्यूटर समझ सकता है, तो बाइनरी भाषा, यानी कि यानी कि option number B right answer होगा। अगर आप लोग ऑप्शन बी बता रहे हैं ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Gudiya R Gupta ji good evening. केवल वह भाषा जिसे कंप्यूटर समझ सकता है वह है बाइनरी भाषा। बिल्कुल मेघा साहू जी, शुभम द्विवेदी जी, अच्छा कोई बात नहीं। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर तेरह। चलिए बताइए कि ओजोन परत की मोटाई जो है फ्रेंड्स, ओजोन की परत की जो मोटाई है वो इनमें से ऑप्शन के अकॉर्डिंग किससे मापी जाती है? चलिए बताइए फटाफट से। महेंद्र नखड़े क्या लिखा था, राम अवतार प्रजापति जी। तो हम बात करें कि ओजोन परत की जो फ्रेंड्स मोटाई है वो किससे मापी जाती है, तो इसके राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल किससे मापी जाती है, यानी कि डी यू क्या होगा, option number B correct answer है। डॉप्सन यूनिट से, किससे? Dobson unit, option number B right answer friends. ध्यान से को पढ़ लेना फिर राइट आंसर बताना, डॉप्सन यूनिट।
दिनेश राज जी। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर चौदह है फ्रेंड्स की एक फोटो स्टेटस मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? चलिए बताइए फटाफट से फ्रेंड्स, फटाफट से राइट आंसर बनेंगे कि एक फोटो स्टेटस जो मशीन है किस सिद्धांत पर कार्य करती है। आप लोग क्या आंसर बता रहे हैं? राइट आंसर सभी फ्रेंड्स का आना चाहिए। और बफरिंग हो तो थोड़ा बहुत मैनेज कर लेना, क्योंकि नेटवर्क प्रॉब्लम तो हो सकती है थोड़ा बहुत। क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, ऐसा तो नहीं हो सका होगा, क्वेश्चन दिखेगा। चलिए राइट आंसर बताइए। तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर चौदह के राइट आंसर की बात करें हम तो बिल्कुल option number B correct answer है, इलेक्ट्रोस्टैटिक छवि बनाने के लिए। किसका? एक फोटो स्टेटिक मशीन जो है फ्रेंड्स, ये किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो इलेक्ट्रोस्टैटिक छवि बनाने के लिए, यानी कि option number B correct answer है। महेंद्र नेकड़ी जी, बहुत अच्छा। चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, कौन सा? पंद्रह। चलिए बताइए। क्वेश्चन ऑफ फ्रेंड्स पंद्रह पूछ रहा है कि धारा प्रवाहित होने वाले एक सीधे लंबे सोलेनाइड के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा? सभी फ्रेंड्स बताएंगे इसका सही आंसर। एक minute, sorry friends, network problem हो रहा है। आप लोग क्या बता रहे कि धारा प्रवाहित होने वाले एक सीधे लंबे सोलेनाइड के भीतर चुंबकीय क्षेत्र जो होगा वो क्या होगा? क्लियर नहीं दिख रहा है अंजलि दुबे जी। अच्छा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, एक सेकंड के लिए मैं चेक कर लेता हूँ क्लियर क्यों नहीं दिख रहा है। हाँ चलिए आप बताइए मुझे एक सेकंड के लिए, थोड़ा नेट प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, बट कोई नहीं, मैं इसको मैनेज करना, आप तो लोग थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत होगा तो उसको मैनेज कर लेना, और अगर ज़्यादा होता है तो मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। एक सेकंड, यहाँ तो ज़्यादा ही नेट बफरिंग कर रहा है, ब्लर हो रहा है, ठीक है ब्लर तो हो रहा है, मुझे भी दिख रहा है क्योंकि नेट नहीं सही से पकड़ रहा है। हाँ अब देखिए, अब क्लियर आया होगा, बिल्कुल अब क्लियर होगा क्वेश्चन, बिल्कुल क्लियर अब क्वेश्चन होगा। आप लोग देखिए एक बार। तो आप लोग क्या बता रहे हैं कि धारा प्रवाहित होने वाले एक सीधे लंबे सोलेनाइड के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा? तो इसके राइट आंसर की बात करें फ्रेंड्स हम, तो ऑप्शन ए करेक्ट है, सभी बिंदुओं पर समान होता है। क्या? सभी बिंदुओं पर समान होता है। बिल्कुल शिवाजी यादव जी, बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है। Option number A right answer है फ्रेंड्स, अगर आप लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं।
चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा? क्वेश्चन नंबर सोलह है। चलिए बताइए, पौधों में आवश्यकता से अधिक जल जो है किस प्रक्रिया के द्वारा बाहर निकाला जाता है? चलिए फटाफट से बताइए आप सभी लोग। मिस्टर चंदन जी, अर्जुन सिंह, चलिए फटाफट से सभी फ्रेंड्स बताएंगे कि पौधों में आवश्यकता से अधिक जल जो है किस प्रक्रिया के द्वारा बाहर निकाला जाता है। तो इसके राइट आंसर की बात करें हम सोलह की, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है वाष्पोत्सर्जन क्रिया के द्वारा, यानी कि option number B correct answer है फ्रेंड्स। वर्षा गुप्ता जी बहुत अच्छा, वाष्पोत्सर्जन। प्रेम ठाकुर जी गुड इवनिंग। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर, चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर फ्रेंड्स हमारा सत्रह। चलिए बताइए तड़ित किसके कारण होता है? चलिए बताइए कि तड़ित जो फ्रेंड्स ये किसके कारण होता है, क्या सही आंसर होगा फटाफट से बताइए, तड़ित किसके कारण होता है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह के राइट आंसर की बात करें हम तो तड़ित जो फ्रेंड्स है बिजली का निर्वहन है, यानी कि option number B correct answer है। कौन सा? बी। बहुत अच्छा फ्रेंड्स, करेक्ट आंसर आप सभी लोग दे रहे हैं, बिजली का निर्वहन। खुशी सिंह बहुत अच्छा करेक्ट आंसर। टकला जी, आह काजल राजपूत जी। चलिए क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है। चलिए बताइए कि निम्नलिखित में से क्या रक्त के संचालन में मदद करता है? ऑप्शन आप सभी के स्क्रीन पर है और फटाफट से राइट आंसर बताइए। निम्नलिखित में से क्या रक्त के संचालन में मदद करता है? फटाफट से राइट आंसर आना चाहिए आप सभी का। तो इसके राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर अट्ठारह के, तो अगर आप लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं लिम्फोसाइट, क्या लिम्फोसाइट करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स? कौन सा करेक्ट होगा? लिम्फोसाइट। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना फिर राइट आंसर बताना कि निम्नलिखित में से क्या रक्त के संचालन में मदद करता है, तो लिम्फोसाइट करेक्ट आंसर है। बिट्टू जी बहुत अच्छा, वर्षा विकास सोलंकी जी, अंकिता ड्रीम्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप सभी के स्क्रीन पर, चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछ रहा है फ्रेंड्स कि कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? चलिए बताइए फटाफट से, कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई जो है इनमें से कौन सी है? ऑप्शन है बाइट, निबल, बिट, केबी। फटाफट से राइट आंसर आना चाहिए आप सभी का। आप लोग क्या बता रहे हैं?
तो क्वेश्चन उन्नीस के राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल option number C correct answer है। बिट जो है ये कंप्यूटर में डेटा के साथ है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। बहुत अच्छा करेक्ट आंसर दे रहे हैं option number C bit, D नहीं सी राइट आंसर है। गुलशन, गोल्ड मिशन, वीडियो। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आपके सभी के स्क्रीन पर ट्वेंटी। चलिए बताइए कि क्या एक बड़ी स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है? ऑप्शन बहुत अच्छा और क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। तो चलिए फटाफट से बताइए कि निम्नलिखित में से क्या एक बड़ी स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो क्वेश्चन ट्वेंटी के राइट आंसर की बात करें तो आप लोग, अगर आप लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी एम्पीसिलिन, कौन सा? एम्पीसिलिन, यानी कि option C right answer friends. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना, एम्पीसिलिन। दिव्या तिवारी जी, रितु मैम की लाडो, काजोल, अच्छा शालिनी द्विवेदी, बिल्कुल शालिनी द्विवेदी जी आपको भी, आपका भी कमेंट दिख रहा है और option number C right answer है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास में, तो सभी लोग ध्यान से पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी बताइए कि हमारी हड्डियों और दांत आमतौर पर किसके बने होते हैं? चलिए बताइए। Radhika Singh ji, Vivek Yadav good evening, Prasad Gupta, Naveen Kumar, सभी फ्रेंड्स बताएंगे कि हड्डी, ए, हमारी हड्डी और दांत जो है आमतौर पर किससे बनते हैं। तो ट्वेंटी वन के राइट आंसर की बात करें फ्रेंड्स तो option number A correct answer है। कौन सा? ट्राई कैल्शियम फास्फेट, यानी कि option number A right answer friends, ध्यान से पढ़ लेना, ट्राई कैल्शियम फास्फेट। उमा शंकर जी बहुत अच्छा करेक्ट आंसर है। और फ्रेंड्स लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर ट्वेंटी टू, पृथक्करण का नियम किसने, ए, किसने दिया था? चलिए बताइए कि जो पृथक्करण का नियम है फ्रेंड्स ये किसने दिया था? ऑप्शन है एंसिरियंस, डार्विन, मेंडल या बेबीलोनियन। चलिए बताइए फटाफट से। तो पृथक्करण का नियम किसने दिया था? तो ट्वेंटी टू के राइट आंसर की बात करें तो मेंडल ने दिया था। किसने? मेंडल ने।
अंकित ड्रीम्स, बहुत अच्छा। अंकिता चौधरी गुड इवनिंग, बहुत लेट आई हैं। मिस्टर चंदन, नमन सिंह नागर, आप लोग टेंशन मत लीजिए, जो फ्रेंड्स लेट जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं 10 क्वेश्चन का रिवीजन करा दूंगा क्लास के लास्ट में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर 23। चलिए बताइए, एक निबल में कितने बाइट्स के बराबर, जो एक निबल होती है फ्रेंड्स ये कितने बाइट्स के बराबर होती है? चलिए बताइए फटाफट से, राइट आंसर क्या होगा? तो आप लोग कौन सा आंसर दे रहे हैं? तो एक निबल जो फ्रेंड्स होती है ये किसके बाइट कितने होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 23 का, तो यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, 4 बाइट्स के बराबर। एक निबल जो होती है 4 बाइट्स के बराबर होती है friends. Option number B right answer है। बहुत अच्छा, सी नहीं बी राइट आंसर है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर है 24। चलिए बताइए कि एक लंबी कूद, एक लंबी कूद में व्यक्ति कूदने से पहले दौड़ता है क्योंकि वह, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? चलिए बताइए फटाफट से, सभी फ्रेंड्स का करेक्ट आंसर आना चाहिए। एक लंबी कूद में व्यक्ति कूदने से पहले दौड़ता है क्योंकि वह क्या होता है? सही आंसर क्या होगा? आनंद राजपूत जी। तो 24 के राइट आंसर की बात करें तो option number D right answer है। कौन सा? संवेग प्राप्त करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। एक लंबी कूद में व्यक्ति कूदने से पहले दौड़ता है क्योंकि वह संवेग प्राप्त करता है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर 25। चलिए बताइए कि एक जेट इंजन, एक जेट इंजन संरक्षण नियम पर कार्य करता है, कौन से नियम पर? आप लोग कमेंट करके बताएंगे। एक जेट इंजन जो है संरक्षण नियम पर कार्य करता है, आपको कमेंट करके बताना है आंसर सही कौन सा होगा। तो इसके राइट आंसर की बात करें 25 के, तो अगर आप लोग बता रहे रेखीय संवेग तो करेक्ट आंसर है कौन से? रेखीय संवेग संरक्षण के नियम पर कार्य करता है एक जेट इंजन, यानी कि option number A right answer है। गुड़िया आर गुप्ता, वर्षा गुप्ता, शालिनी द्विवेदी, रितु मैम की लाडो, अनी श्रीवास्तव, विकास सोलंकी जी। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 26। चलिए बताइए, चुंबकीय इलेक्ट्रोस्टैटिक और गुरुत्वाकर्षण बल जो है किस श्रेणी में आते हैं? चलिए बताइए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अंकिता चौधरी जी, राम अवतार प्रजापति, दर्शन ओझा जी। चुंबकीय इलेक्ट्रोस्टैटिक और गुरुत्वाकर्षण बल किस श्रेणी में आते हैं? तो 26 के राइट आंसर की बात करें तो यानी कि option number A correct answer है, गैर संपर्क बल, नो कनेक्टिव फ्रेश, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आंसर है। विकास लोहार। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 27। चलिए बताइए, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र और डॉट डॉट के कारण होता है। चलिए बताइए फटाफट से। वर्षा गुप्ता, अच्छा पूजा, पूजा जी पूछ रही मैम है, मैम कहीं नहीं है, मैम घर पे है। तो इसका आंसर, आंसर की बात करें 27 की, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। पृथ्वी का जो चुंबकीय क्षेत्र है वो कोर के अंदर चलने वाला करंट के कारण होता है, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। धीरज राजश्री जी बहुत अच्छा करेक्ट आंसर दिया है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं क्या कहलाते हैं? Most important question. Rajiv Yadav, Radhika Singh, Rahul Nagar ji. जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं क्या कहलाते हैं? तो 28 के राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल वो अनावृत बीजी पौधे कहलाते हैं। क्या? अनावृत बीजी पौधे, यानी कि option number D right answer है। बहुत अच्छा फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को शेयर भी करिए, आप लोग शेयर भी नहीं कर रहे हैं वीडियो को, और अभी तक लाइक तो बहुत लोगों, कम ही लोगों ने किया है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 29। चलिए बताइए, यांत्रिक शक्ति की एसआई क्या है? एसआई मात्रक पूछ रहा है क्या है यांत्रिक शक्ति का। इस क्लास में टोटल 70 क्वेश्चन है, तो फटाफट से देख लेंगे आप लोग, फटाफट से राइट आंसर बताइए कि यांत्रिक शक्ति की एसआई इकाई क्या है।
तो बिल्कुल अगर आप लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वाट, क्या वाट करेक्ट आंसर है? यांत्रिक शक्ति की एसआई इकाई क्या है? वाट करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स। बहुत अच्छा, सभी फ्रेंड्स ने करेक्ट आंसर दिया है option number C A B watt. Dilip Yadav ji. चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा तीस आप सभी के स्क्रीन पर लिखित में से किस गैस का उत्पादन ईंधन के अपूर्ण दहन के कारण किया जाता है? चलिए बताइए फटाफट से, सभी फ्रेंड्स करेक्ट आंसर देंगे। तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें हम क्वेश्चन नंबर थर्टी के, तो अगर आप लोग बता रहे हैं option number B carbon monoxide, कौन सा होगा? Carbon monoxide, option number B right answer friends. आप लोग ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना फिर राइट आंसर बताना, कार्बन मोनोऑक्साइड। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है थर्टी वन। चलिए बताइए मानव की आंत में पाए जाने वाला जीवाणु कौन सा है? मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? थर्टी वन, तो आप लोग क्या बता रहे हैं थर्टी वन का? एशेरिचिया कोलाई, यानी कि option number A correct answer है। कौन सा? A, Escherichia coli. Arjun Singh, Prakash Kumar, Tillu ji, बहुत अच्छा करेक्ट आंसर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है थर्टी टू। चलिए बताइए लेक्रे लेक्रेटिडे का वैज्ञानिक नाम है, किसका वैज्ञानिक नाम है? ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे थर्टी टू का। राधिका सिंह, विकास राजपूत जी, लेक्रेटिडे किसका वैज्ञानिक नाम है? तो अगर आप लोग बता रहे हैं किसका, मगरमच्छ का करेक्ट आंसर है। बहुत अच्छा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मगरमच्छ का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, नहीं मगरमच्छ नहीं, गलत बता दिया, थोड़ा मिस्टेक हो गई मेरे से। लेक्रेटिडे जो फ्रेंड्स है ये किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये छिपकली का करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स। गलती से यहाँ पे मैंने बता दिया है आप सभी को ऑप्शन नंबर ए, लेकिन ए गलत आंसर है। यहाँ पे option number C correct answer है छिपकली का। लेक्रेटिडे जो है किसका वैज्ञानिक नाम है? छिपकली का। सी राइट आंसर होगा फ्रेंड्स।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग जो सिस्टम नहीं है, इनमें से आपको बताना है कौन सा जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे इसका सही आंसर 33 का। राहुल नागर जी मैम घर पे रेस्ट कर रही हैं, थोड़ा रेस्ट की ज़रूरत थी। तो आप लोग क्या बता रहे हैं इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो बिल्कुल option number C correct answer है, एच टी एम एल। ये क्या है? ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं। बाकी एंड्रॉयड, आई ओ एस और क्या है, ये तीनों जो हैं ऑपरेटिंग सिस्टम है। लेकिन ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर है। कौन सा? Option number C, H T M L. ये क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए 34, निम्न में से कौन स्वपोषी होता है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है आपको कौन जो है इनमें से स्वपोषी होता है। रितु मैम की लाडो, राधिका सिंह, विजय शर्मा जी। चलिए कमेंट करके राइट आंसर बताइए। गुड़िया आर गुप्ता, शालिनी द्विवेदी जी बता रही हैं ऑप्शन नंबर ए कि निम्न में से कौन जो है स्वपोषी होता है। तो 34 के राइट आंसर की बात करें हम तो यानी कि option number A correct answer है। कौन सा? ए राइट आंसर है। शैवाल करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स। स्वपोषी कौन होता है? शैवाल। ब्रजेंद्र पासवान जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 35। मात्र 35 क्वेश्चन और रह गए हैं क्योंकि आधे क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं आप सभी के। चलिए बताइए कि किस झील का पानी के अन्य निकाय के पोषक तत्वों की अत्यधिक समृद्धि को क्या कहते हैं? थोड़ा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन राहुल नागर जी इस क्लास में टोटल 70 क्वेश्चन है। तो चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए कि किसी झील या पानी के अन्य निकाय में पोषक तत्वों की अत्यधिक समृद्धि को क्या कहा जाता है? तो 35 के राइट आंसर की बात करें तो उसको कहा जाता है you, eutrophication. क्या कहा जाता है? यूट्रोफिकेशन, यानी कि option number D right answer friends, D answer correct है, ध्यान से को पढ़ लेना, यूट्रोफिकेशन। बहुत अच्छा सही आंसर सभी फ्रेंड्स ने, स्मार्ट शिवम। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर 36। चलिए बताइए कि एस्प्रिन की खोज किसने की थी? एस्प्रिन की खोज चलिए बताइए। अच्छा बफरिंग हो रहा है, बफरिंग तो थोड़ा बहुत होगा, ज़्यादा नहीं होगा लेकिन थोड़ा बहुत तो होगा। तो इसके राइट आंसर की बात करें, एस्प्रिन की खोज किसने की थी? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है फेलिक्स हॉफमैन ने। किसने? फेलिक्स हॉफमैन ने, यानी कि option number D right answer friends. Dilip Yadav ji बहुत अच्छा, विवेक प्रकाश, फिलिक्स हॉफमैन ने किसने की थी एस्प्रिन की खोज? Option number D correct answer है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ऑफ फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है, कौन सा? थर्टी सेवन। चलिए बताइए कि हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके द्वारा? विषाणु के द्वारा या जीवाणु के द्वारा या ईस्ट या प्रोटोजोआ? चलिए बताइए हिमांशु कुमार हल्दी, आप लोग क्या आंसर बता रहे हैं? तो हाइड्रोफोबिया रोग जो है फ्रेंड्स ये जो है उत्पन्न होता है, तो थर्टी सेवन के राइट आंसर आप लोग बता रहे हैं। अगर ऑप्शन में विषाणुओं के द्वारा तो करेक्ट आंसर कौन सा? विषाणुओं के द्वारा। अच्छा रेशमा मैम की लाडो आरती, सर जी पापा के फ़ोन में भी नहीं चल रहा है। अच्छा पापा के फ़ोन में भी नहीं चल रहा, शायद थोड़ा बहुत मेरे वहाँ भी नेट प्रॉब्लम है और आपके वहाँ भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा तो फिर नेट नहीं चलेगा, लेकिन मेरे यहाँ कम है और आपके यहाँ ज़्यादा हो सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी की स्क्रीन पर है। चलिए बताइए थर्टी एट, सीमेंट स्थापना की दर बढ़ा देता है इनमें से कौन? सभी फ्रेंड्स बताएंगे। थर्टी एट का राइट आंसर क्या बता रहे हैं आप लोग? सीमेंट की स्थापना की दर कौन बढ़ा देता है? तो जिप्सम जो होता है ये सीमेंट की स्थापना की दर को बढ़ा देता है, यानी कि option number C correct answer है, जिप्सम। अंकिता ड्रीम्स, राधिका सिंह जी बिल्कुल। सीमेंट की स्थापना की दर कौन बढ़ा देता है? तो जिप्सम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन और फ्रेंड्स आप सभी के स्क्रीन पर थर्टी नाइन। चलिए बताइए केल्प जो है प्राप्त होता है किसके द्वारा? केल्प किससे प्राप्त होता है? चलिए बताइए फटाफट से। थर्टी नाइन, वर्षा गुप्ता जी बिल्कुल, अंकिता ड्रीम्स, एमपी बॉय सिद्ध, दिनेश कुमार जी गुड इवनिंग। तो अगर आप लोग बता रहे हैं कि केल्प जो है समुद्री शैवालों से प्राप्त किया जाता है, किससे? समुद्री शैवालों से केल्प प्राप्त होता है friends. Option number B correct answer है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए, क्वेश्चन नंबर चालीस है और तीस क्वेश्चन और इस क्लास में मात्र तीस क्वेश्चन है। चलिए बताइए कि भोजन तैयार करने के लिए प्रकाश का प्रयोग करने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान से पढ़ के फिर राइट आंसर बताना। नीलेश कुमार जी गुड इवनिंग। हिमांशु कुमार, ये क्या लिख रही हैं? अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं रेशमा मैम की लाडो आरती। चलिए बताइए कि भोजन तैयार करने के लिए प्रकाश का प्रयोग करने वाले जीवों को क्या, क्या कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस के राइट आंसर की बात करें तो उन्हें स्वपोषी कहा जाता है। किसे? उन्हें क्या कहा जाता है? स्वपोषी। Gaurav Rajput ji good evening. Mahima Kashyap, बहुत अच्छा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए स्वपोषक। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा होगा? Forty one. ये world and wide world wide web का आविष्कार किसने किया था? वर्ल्ड वाइड वेब का मतलब है डब्लू डब्लू डब्लू। क्या होगा? एक सेकेंड, डब्लू डब्लू और क्या होगा? डब्लू। डब्लू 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 का आविष्कार किसने किया था, किसके द्वारा? तो वर्ल्ड वाइड वेब, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? डब्लू डब्लू का वर्ल्ड वाइड वेब, और इसका आविष्कार किसने किया था? तो 41 के राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, टिम बर्नर्स-ली ने। किसने? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। हिमांशु कुमार हल्दिया जी, परम सत्य उत्तर जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर हमारा 42। चलिए बताइए, रेडिया रुंगोटिया मुरेड़े किसका वैज्ञानिक नाम है? नाम भी थोड़ा अजीब अजीब से हैं, तो आप लोग ध्यान से पढ़ के फिर राइट आंसर बताएंगे। रुंगेटिया मुरेड़े किसका वैज्ञानिक नाम है? रुंगेटिया मुरेड़े किसका वैज्ञानिक नाम है? तो 42 के राइट आंसर की बात करें हम तो अगर आप लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं मूस का, किसका? मूस का। 40 का डी बता रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से option number A correct answer है मूस का। हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है मूस। टिल्लू जी बहुत अच्छा करेक्ट आंसर है मूस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा 43 आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए कि कौन सी कोशिका पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों में वृद्धि करती है? चलिए फटाफट से राइट आंसर आना चाहिए। दीक्षा कुमारी जी, शीतल देवी जी गुड इवनिंग, लेकिन बहुत लेट आई हैं क्लास में। चालीस क्वेश्चन फोर्टी थ्री हो गए हैं और आप क्लास में अब आई। चले बताइए कि कौन सी कोशिका पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों में वृद्धि करती है। तो 43 के राइट आंसर की बात करें हम तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, परिपक्व। क्या होगा? ऑप्शन डी राइट आंसर, परिपक्व। रितु मैम की लाडो काजोल नहीं, ऑप्शन डी राइट आंसर है, परिपक्व। प्रकाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फिर हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए 44 कौन सी कोशिका पौधों के विभिन्न अंग जन्म देती हैं और पौधों में वृद्धि भी करती हैं, कौन सी वो कोशिकाएं हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चलिए फटाफट से राइट आंसर आना चाहिए। कोई बात नहीं शीतल देवी जी, कोई बात नहीं। चलिए राइट आंसर बताइए। तो 44 के राइट आंसर की बात करें हम तो कौन सी कोशिकाएं हैं जो पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती हैं और पौधों में वृद्धि भी करती हैं? तो वह option number C correct answer है, meromorphic. Option number C correct answer friends, 44 का डी नहीं सी राइट आंसर है, मर्मोस्टोमेटिक। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन है आप सभी के स्क्रीन पर 45। चलिए बताइए मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती हैं? क्या होगा 45 का राइट आंसर? तो इसके राइट आंसर की बात करें कि मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें जो होती हैं फ्रेंड्स, ये मूसला जड़ें कहलाती हैं। क्या? मूसला जड़ें। ऑप्शन ए राइट आंसर है, मूसला जड़ें। राहुल नागर जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, बताइए कि गैर हरे पौधों में निम्न में से कौन चीज की कमी होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी का राइट आंसर आना चाहिए कि गैर हरे पौधों में निम्न में से कौन सी चीज की कमी है, कमी होती है। तो 46 के राइट आंसर की बात करें हम तो option number A correct answer है, क्लोरोफिल की कमी होती है। किसकी? क्लोरोफिल की। तन्नू कुमारी जी, विशाल। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा आप सभी के स्क्रीन पर है 47। चलिए बताइए कि एफएम रेडियो का आविष्कार किसने किया था? एफएम जो रेडियो होता है उसका आविष्कार पूछ रहा है किसने किया था?
फोर्टी सेवन का राइट आंसर। तो एडविन हावर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग किसने किया था? Option number A correct answer. ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लेना, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, उससे क्या होगा आपको दो तीन बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा कि एफएम रेडियो का आविष्कार जो है किसने किया था, तो Edwin Howard Armstrong, option A right answer है फ्रेंड्स। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है फिफ्टी, फोर्टी एट। चलिए बताइए कि पृथ्वी के केंद्र में, पृथ्वी के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान क्या होगा? सभी फ्रेंड्स करेक्ट आंसर बताएंगे। पृथ्वी के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान क्या होगा? तो 48 के राइट आंसर की बात करें तो बिल्कुल आप लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे तो करेक्ट आंसर बता रहे, जीरो होगा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर है। अरविंद कुमार, दिव्या तिवारी जी बिल्कुल ऑप्शन बी राइट आंसर है, जीरो। वीरेंद्र पासवान। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर 49। चलिए बताइए कि पानी के टरबाइन का आविष्कार किसने किया था? पानी के टरबाइन का आविष्कार जो है फ्रेंड्स किसने किया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो सभी फ्रेंड्स बताएंगे क्वेश्चन उनचास का राइट आंसर। चलिए राइट आंसर आप सभी का आना चाहिए। तो इसके राइट आंसर की बात करें हम कि पानी के टरबाइन का आविष्कार किसने किया था? बेनोइट फोरमैन ने। Option number D correct answer है। क्या डी अगर आप लोग बता रहे, फर्मी नहीं, डी राइट आंसर है, बेनोइट फोर, फेरो, फेरेनोरोन ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। बहुत अच्छा टिल्लू जी। चलिए क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, फिर क्वेश्चन नंबर पचास है। चलिए बताइए कि एक ट्रेन की गति जो है का उदाहरण इनमें से कौन सा है? एक ट्रेन की गति का उदाहरण इनमें से कौन सा है? मिस्टर चंदन जी, ये क्लास साढ़े सात बजे से चलती है। तो क्वेश्चन पचास के राइट आंसर की बात करें हम तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, रेक्टिलिनियर गति। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ लेना एक सेकंड के लिए। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर है।
अगर आप लोग ऑप्शन डी बता रहे फिर तो करेक्ट ही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा 51। चलिए बताइए कि एनोना रेटिकुलता किसका वैज्ञानिक नाम है? चलिए बताइए फटाफट से, एनोना रेटिकुलता जो है किसका वैज्ञानिक नाम है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी का राइट आंसर आना चाहिए। तो 51 के राइट आंसर की बात करें हम तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, शरीफा का। किसका? शरीफा का राइट आंसर है। हाँ बिल्कुल शीतल देवी जी। चलिए फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए कि 52 का राइट आंसर क्या होगा। एक तरंग की प्रति इकाई क्षेत्र में तरंग की यात्रा की दिशा में लंबवत ऊर्जा के हस्तांतरण की दर को क्या कहते हैं? चलिए बताइए फटाफट से, देखता कौन सही आंसर देता है। वर्षा गुप्ता। तो इसके राइट आंसर की बात करें फ्रेंड्स हम 52 के, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर तीव्रता एक तरंग की प्रकृति इकाई क्षेत्र की तरंग की यात्रा की दिशा में लंबवत ऊर्जा के हस्तांतरण की दर है। ऑप्शन सी राइट आंसर है फ्रेंड्स, तीव्रता, इंटेंसिटी, यानी कि ऑप्शन सी तीव्रता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए फिफ्टी, फिफ्टी थ्री। चलिए बताइए कि सबसे बड़ी डॉल्फिन प्रजाति का जिसे क्या कहा जाता है? सभी फ्रेंड्स का करेक्ट आंसर आना चाहिए। सबसे बड़ी डॉल्फिन प्रजाति की ओरका जो है जिसे क्या कहा जाता है? तो बिल्कुल उसे किलर व्हेल कहा जाता है। क्या? किलर व्हेल, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर है, किलर व्हेल। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, कौन सा? फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सुगंधित पुष्पों के परागण किसके द्वारा होते हैं? बहुत इजी क्वेश्चन है, सब लोग राइट आंसर बताएंगे। चौवन का राइट आंसर क्या होगा? तो सुगंधित पुष्पों में परागण जो फ्रेंड्स है वो कीटों के द्वारा होते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर है। कौन सा? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, कीटों के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा 55। चलिए बताइए किसने पहले जी की गुरुत्वाकर्षण निरंतर के मूल्य को निर्धारित किया है? चलिए बताइए किसने किया है? बिहारी, सब पे भारी। चलिए बताइए कि किसने पहले जी के मूल्य को निर्धारित किया? 55 का राइट आंसर क्या होगा? तो अगर आप बता रहे option number A Lord Cavendish ने। किसने? लॉर्ड कैवेंडिश ने। किसने पह, सबसे पहले जो है जी के मूल्य को निर्धारण किया था? तो लॉर्ड कैवेंडिश, यानी कि ऑप्शन ए का आंसर है। राजकुमार ठाकुर। और आप लोगों ने अभी तक फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया है तो शेयर नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए 56। मात्र 15 क्वेश्चन रह गए हैं क्लास में। कितने? 15 क्वेश्चन। केंद्राप केंद्रापसार सारक बल जो है किसके द्वारा किया गया कार्य है? केंद्रापसारक बल जो है फ्रेंड्स ये किसके द्वारा किया गया कार्य है? चलिए बताइए 56 का राइट आंसर क्या होगा? तो अगर आप लोग बता रहे ऑप्शन बी शून्य के बराबर, किसके? जीरो के बराबर। ब्रजेंद्र पासवान जी, सुधीर कुमार, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शून्य, एमपी बॉय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा? 57। चलिए बताइए कि हाइड्रोलिज किस वर्ग से संबंधित है? हाइड्रोलिज जो है फ्रेंड्स ये किस वर्ग से संबंधित है? चलिए आप लोग बताइए। 57 का राइट आंसर। तो हाइड्रोलिज जो है ये किस वर्ग से संबंधित है? तो एंजाइम संबंधित, option B correct answer friends, enzyme से संबंधित। बिट्टू, बंटी सिंह, ब्रजेंद्र पासवान, राजकुमार ठाकुर, मौर्य जी, मिस्टर चंदन, बहुत अच्छा सभी फ्रेंड्स ने करेक्ट आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 58। चलिए बताइए सबसे पहले स्तनपायी क्लोन यानी कि भेड़ का नाम क्या है? सबसे पहले स्तनपायी वाले क्लोन, चलिए बताइए। Kunal Kumar ji good evening, good evening, बहुत लेट आए हैं। तो सबसे पहले स्तनपायी क्लोन भेड़ का नाम जो है सबसे पहले वो क्या था? डोली था। ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्या? डोली। डोली बहुत प्यारा नाम है Dolly. Mister Chandan, MP boy, Kumar, Tinku, Bunty Singh, Arjun Singh, Yukti, बहुत अच्छा सभी फ्रेंड्स ने करेक्ट आंसर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर, चलिए बताइए क्वेश्चन 59, चलिए बताइए क्या आंसर होगा। के रोज रोगजनक से जल जन रोग टाइफाइड बुखार होता है।
राज मार बी क्या लिखा था आपका नाम? किस प्रकार के रोगजनक से जलीय जन, जल जनित रोग जो है टाइफाइड बुखार होता है? 59 का राइट आंसर। तो बैक्टीरिया के कारण, किसके? बैक्टीरिया के कारण। ऑप्शन डी राइट आंसर है फ्रेंड्स, बैक्टीरिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर 60 है। चलिए बताइए राइट आंसर कि इनमें से कौन सी कंप्यूटर की एक अस्थिर मेमोरी है? कंप्यूटर की बताने की एक अस्थिर मेमोरी है कौन सी? तो क्वेश्चन नंबर 60 के राइट आंसर की बात करें हम, option C correct answer R A M, RAM, यानी क्या होगा? ऑप्शन सी राइट आंसर है, रैम जो होती है ये कंप्यूटर की अस्थिर मेमोरी है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 61। चलिए बताइए भोजन प्राय किस में पचता है? ऑप्शन है यकृत, पेट, छोटी आंत, बड़ी आंत। आप कमेंट करके बताइए कि भोजन जो है प्राय किस में पचता है। तो भोजन जो फ्रेंड्स है ये प्राय छोटी आंत में पचता है। Option number C correct answer है। क्या? रैंडम एक्सेस मेमोरी, बिल्कुल रैम का फुल फॉर्म होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, छोटी आंत। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है। चलिए बताइए 62, निम्नलिखित प्रकार के कांचों में से कौन सा एक पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन कर सकता है? चलिए बताइए आर्मी लवर्स जी, हर हर महादेव, हर हर महादेव। चलिए बताइए कि निम्नलिखित प्रकार के कांचों में से कौन सा एक पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन कर सकता है? तो अगर आप लोग बता रहे ऑप्शन नंबर डी क्रुक्स कांच, कौन सा? क्रुक्स कांच, ऑप्शन डी राइट आंसर है। सभी लोग बी क्यों बता रहे हैं, पायरेक्स कांच क्यों बता रहे हैं? डी राइट आंसर है ना, क्रुक्स कांच। एक सेकंड चेक कर लेता हूँ, क्रुक्स कांच करेक्ट आंसर है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है 64। चलिए बताइए आगरा अग्नाशय में खर, अग, नहीं सॉरी फ्रेंड्स, अगर अग्नाशय में खराबी हो तो क्या होगा? कमेंट ये है आपको करना है कि अगर आपके अग्नाशय में खराबी हो जाती है तो क्या होगा। 64 का राइट आंसर।
तो होगा ये कि इंसुलिन और ग्लूकोगान जो है नहीं बनेंगे। ऑप्शन बी राइट आंसर है। 64 का आप लोग क्या बता रहे? बिल्कुल बी करेक्ट आंसर है। अगर अग्नाशय में खराबी हो तो क्या होगा? तो इससे होगा एक इंसुलिन और ग्लूकोगामोन जो है नहीं बनेंगे। शालिनी द्विवेदी जी, युक्ति, आशिमा रॉय जी। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा? 63। मात्र सात क्वेश्चन और रह गए क्लास में, सात क्वेश्चन क्लास में बस रह गए हैं। तो बताइए कि नाभिकीय ऊर्जा की दृष्टि से, नाभिकीय ऊर्जा की दृष्टि से महत्वपूर्ण धातुओं में से भारत में कौन सी धातु जो है बहुतायत मात्रा में पाई जाती है? कमेंट करके फटाफट से बताइए। तो 64 के राइट आंसर आप लोग अगर बता रहे हैं कौन सा, ऑप्शन नंबर बी थोरियम, फिर तो करेक्ट आंसर बता रहे हैं कौन सा, थोरियम करेक्ट आंसर फ्रेंड्स। कि नाभिकीय ऊर्जा की दृष्टि से महत्वपूर्ण धातुओं में से भारत में कौन सी धातु है जो बहुतायत मात्रा में पाई जाती है, तो थोरियम करेक्ट आंसर है। चुलबुली मिस्टर चंदन मान सिंह, बहुत अच्छा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, चलिए बताइए 65। स्तनधारी वर्ग का विशिष्ट लक्षण क्या है? स्तनधारी वर्ग को कैसे आप पहचानेंगे? तो वही लक्षण आपको बताना है इनमें से ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा सही होगा। तो अगर आप लोग बता रहे ऑप्शन नंबर डी ऑल, तो करेक्ट आंसर है। स्तनधारी वर्ग का विशिष्ट लक्षण होगा स्तन ग्रंथियां होंगी, श्वेत ग्रंथियां होंगी और चार कोष्ठी हृदय होगा। तो क्या होगा? तो एक स्तनधारी वर्ग का लक्षण है ये सारे, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर है ऑल। आशिमा रॉय जी बहुत अच्छा, जिद्दी गर्ल्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है, चलिए बताइए 66। सीपीयू का विस्तृत रूप क्या है? यानी कि सीपीयू का फुल फॉर्म बताना है आपको। सीपीयू, सीपीयू का फुल फॉर्म आप कमेंट करके बताना है। सुरेश सैनी, तो सीपीयू का फुल फॉर्म विस्तृत यानी क्या है 66 का? तो बी राइट आंसर होगा क्या? बिल्कुल बी करेक्ट आंसर है। Central processes, central processing unit. CPU का फुल फॉर्म क्या होता है? तो central processing unit, B right answer है।
चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है सिक्सटी सेवन। चलिए बताइए कि मनुष्य की आंत में रहने वाला एक कोशिकीय आरोग्य जनक परजीवी प्रोटोजोआ कौन सा है? फटाफट से राइट बताएंगे। तो मनुष्य की आंत में रहने वाला एक कोशिकीय आरोग्य जनक परजीवी प्रोटोजोआ कौन सा है? तो अगर आप लोग बता रहे option number A E coli, तो करेक्ट आंसर दे रहे कौन सा? E coli. Vivek Rajput ji, option A right answer है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर है कौन सा? Sixty eight. चलिए बताइए कि द्रव चलित मशीन, द्रव चालित मशीनें किस सिद्धांत पे काम करती हैं? सभी फ्रेंड्स का राइट आंसर आना चाहिए। रंजना वर्मा जी गुड इवनिंग, बहुत लेट आई हैं। तो द्रव चालित मशीनें किस सिद्धांत पर काम करती हैं? तो बिल्कुल सिक्सटी एट के राइट आंसर की बात करें तो पास्कल के सिद्धांत पर काम करती हैं द्रव चालित मशीनें। Amarjeet Singh good night, good night अभी से क्यों, अभी नेक्स्ट क्लास भी होगी आप सभी की, मैम कराएंगे वो क्लास। तो आप लोग बता रहे कि द्रव चालित जो मशीनें होती हैं वो पास्कल के सिद्धांत पे काम करती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा आप सभी के स्क्रीन पर सिक्सटी नाइन। चलिए बताइए कि न्यूनतम तापमान पैदा करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग राइट आंसर बताएंगे। राहुल नागर जी, तो न्यूनतम तापमान पैदा करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है अतिचालकता। किसका? अतिचालकता का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। आशिमा रॉय, छोटू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, और इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। सभी लोग ध्यान से पढ़ना और राइट आंसर बताना कि क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए, क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग में लाया जाता है? चलिए फटाफट से राइट आंसर बताइए, ये क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। और अगर आप लोग कहेंगे कि आपका रिवीजन करा दूं तो दस क्वेश्चन का मैं रिवीजन करा सकता हूं, अगर आप सभी लोग कहेंगे, जितने भी हैं सभी लोग अगर वीडियो को लाइक एंड शेयर करेंगे और सभी लोग बोलेंगे कि करा दो तो दस क्वेश्चन रिवीजन करा दूंगा। तो इसके राइट आंसर की बात करें कि क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया लाया जाता है, तो दृश्य प्रकाश का। किसका? दृश्य प्रकाश। ऑप्शन डी राइट आंसर है।
अब आप लोग बताइए कि आपको रिवीजन क्लास कराना है कि नहीं। अगर आप यस बोलेंगे तो करा देंगे, नहीं बोलेंगे तो नहीं कराएँगे। फिर आपकी नेक्स्ट क्लास होगी साढ़े नौ बजे जीके वाली। राहुल नागर जी, नींद आ रही है, अच्छा सुनाइए अब तो। बंटी सिंह, जिद्दी गर्ल्स, बंटी सिंह बोल रहे हैं करा दो। ब्रजेंद्र पासवान जी बोल रहे हैं, सभी फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि करा दो। ओके फिर करा देता हूँ, ठीक है। सभी फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि रिवीजन दस क्वेश्चन का करा देता हूँ, बहुत अच्छा। चलिए दस क्वेश्चन को देख लेते हैं फटाफट से। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे शुरुआत में भी और आप लोग बहुत लेट जुड़े हैं, कोई बात नहीं, मैं करा देता हूँ दस क्वेश्चन। तो आप लोग बने रहिए क्लास को और तब तक आप लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर फटाफट से कर दीजिए। जिन फ्रेंड्स ने अभी तक वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया है फटाफट से लाइक एंड शेयर कर दीजिए और फिर हम स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले क्वेश्चन के साथ। हाँ तो चलिए फटाफट से आप लोग क्लास को शेयर एंड लाइक कर दीजिए, फिर हम आप, आप सभी के स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन लग चुका है और आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। नवनीत कुमार जी, सीट वर्म किस क्रम का दूसरा नाम है? चलिए बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर। जिद्दी गर्ल्स हंसिए मत, चलिए राइट आंसर बताइए। स्टे बॉय यादव जी आप बहुत यस यस लिख रहे हैं, कोई बात नहीं, चलिए राइट आंसर बताइए, कॉपी पेस्ट बिल्कुल नहीं। तो इसके राइट आंसर की बात करें कि सीट वर्म किस क्रम का दूसरा नाम है, तो पिन वर्ग का, यानी कि ऑप्शन करेक्ट आंसर फ्रेंड्स। अगर आप लोग ऑप्शन ए बता रहे हैं पिन वर्ग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर टू आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए कि लेग्यूमिनेसी कुल आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें इनके सदस्य क्या उत्पादन करते हैं। अखिलेश ओझा जी गुड इवनिंग। चलिए बताइए, queen of Hindustan, queen of Hindustan थोरी नंबर वन कौन है, मेरे तो समझ में नहीं आ रहा। हम बात करें कि लेग्यूमिनेसी कुल आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके सदस्य क्या उत्पादन करते हैं, दालें उत्पादन करते हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू का डी राइट आंसर बता रहे हैं। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर तीन कि इनमें से कौन खाने योग्य कवक है। चलिए बताइए कि और एक कवक है जिसका हम खाने के रूप में प्रयोग करते हैं, उसकी सब्जी बनाई जाती है। घुंघरू कहीं नहीं बज रहे, विवेक कुमार यादव जी घुंघरू कहीं नहीं बज रहे हैं, मुझे तो नहीं पता कहाँ पे बज रहा है क्योंकि मुझे कोई आवाज़ ही नहीं आ रही। आप लोग कमेंट को लग रहा है पता नहीं। तो इनमें से खाने योग्य कवक कौन सा है, तो अग, कौन सा अगेरिक्स होगा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ऑप्शन ए बता रहे हैं अगर।
ब्रजेंद्र पासवान, चलिए, अच्छा आ रही आवाज़, मुझे नहीं पता। क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर चार, चलिए बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण है? कौन सा तत्व? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चलिए बताइए। तो अगर आप लोग बता रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है जो पौधों में पानी और कैल्शियम का अवशोषण को बढ़ाता है, तो बोरान करेक्ट आंसर है। कौन सा? बोरान। अजय मौर्य जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सुमित, महिमा कश्यप बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, बोरान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी की स्क्रीन पर फाइव। चलिए बताइए कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका पर्याय किसका उपयोग करती है? आप लोग क्या बता रहे हैं? ऊर्जा उत्पादन के लिए जो कोशिका है किसका प्रयोग करती हैं? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है ग्लूकोज का। ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका जो पर्याय है किसका उपयोग करते हैं? तो ग्लूकोज का। ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर सिक्स। चलिए बताइए कि एक हवाई जहाज की क्या आधारित है, किस पर आधारित है? जहाज की लिफ्ट जो है किस पर आधारित है? तो बिल्कुल बर्नौली प्रमेय पर आधारित है। किस पर? एक हवाई जहाज की लिफ्ट जो है बर्नौली के प्रमेय पर आधारित है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर सात है आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए, टेप रिकॉर्डर को निम्नलिखित में से किसके पास नहीं रखना चाहिए? प्रज्ञा विश्वकर्मा जी, हेलो सर जी, बहुत लेट आई हैं प्रज्ञा जी। अच्छा महिमा कश्यप जी, ये क्लास जो है साइंस वाली, ये साढ़े सात बजे से नौ बजे तक चलती है। तो इसके राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी राइट आंसर है चुंबक यानी कि मैग्नेट। कि टेप रिकॉर्डर को निम्नलिखित में से किसके पास नहीं रखना चाहिए, तो ऑप्शन आंसर है चुंबक के पास। युवती जी, ये क्लास आपकी सुबह एक क्लास चलती है करंट अफेयर्स की नौ बजे, और दोपहर में बारह बजे general awareness की क्लास चलती है, और ये साढ़े सात बजे साइंस की क्लास चलती है, और अभी आपकी साढ़े नौ बजे जो होगी वो जीके का डोज होगा, बहुत ही धमाकेदार। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन नंबर आप सभी के स्क्रीन पर आठ। चलिए बताइए, इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक का इस्तेमाल किसके प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए प्रयोग किया जाता है?
Pragya Vishwakarma ji, Amit Pandey, चलिए राइट आंसर बताइए। तो अगर आप लोग बता रहे एयर यानी कि वायु, तो करेक्ट आंसर है। इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक का इस्तेमाल वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए प्रयोग किया जाता है। Option A right answer friends, A बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन आप सभी के स्क्रीन पर। चलिए बताइए कि निम्न में से कौन सा ऊष्मा सुचालक है लेकिन बिजली का कुचालक है, कमेंट करके आपको बताना है। इनमें से कौन सा ऊष्मा का सुचालक है लेकिन बिजली का कुचालक है? तो अगर आप लोग बता रहे ऑप्शन नंबर डी अभ्रक करेक्ट आंसर है। कौन सा? अभ्रक। महाकाल बोकारो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिवीजन करा दिया मैंने दस क्वेश्चन का। और चलिए बताइए कि अतिचालक वह कंडक्टर है जिसका क्या शून्य होगा। क्वेश्चन नंबर टेन का आप लोग क्या आंसर बता रहे हैं? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है प्रतिरोध, जिसका प्रतिरोध शून्य होगा। आप लोग बिल्कुल सही आंसर दिया, option number C correct answer. तो फ्रेंड्स आप लोगों को अगर ये क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि अब हम मिलेंगे आपको किसी और दिन नेक्स्ट दिन। तब तक आपकी मैम अभी आएंगी साढ़े नौ बजे, धमाकेदार क्लास जीके वाली होगी, तो आप लोग आना बिल्कुल मत भूलिएगा, सभी फ्रेंड्स जरूर आना। क्वीन ऑफ हिंदुस्तानी छोरी number one, Arjun Singh, Vivek Yadav, Gudiya R Gupta, thank you thank you, Brajendra Paswan शुक्रिया, mister Chandan ji, Brajendra Paswan, Vivek Yadav very nice class thank you, RJ Rohan, Megha Sahu, queen of Hindustan sir आपका <laughs> ना तो ट्रेन जा रही है ना तो पानी बह रहा है, <laughs> आपको कुछ अजीब सी ध्वनि आ रही है। Bhanu Prasad Mishra ji nice question, thank you thank you Bhanu ji. Sudhir Kumar bye bye, बिल्कुल बाय बाय। नितिन भाजी बा, क्या लिखा था, नवनीत कुमार। तो फ्रेंड्स हम भी चलते हैं, मिलेंगे आपको अभी, मैं मिलेंगी साढ़े नौ बजे क्लास में होगी धमाकेदार। अमित यादव छात्र नेता बिल्कुल nice class thank you. Kumar Kunal, Vivek Yadav और भालू लाल। <laughs> अच्छा पायल बज रही, किसी को आवाज़ ट्रेन की आ रही, किसी को पानी की आ रही है। Sheetal Devi good evening, good evening, bye bye. Navneet Pragya Vishwakarma ji thank you so much.
<laughs> विवेक राजपूत जी, सुमित बिल्कुल बाय बाय, बिल्कुल प्रज्ञा जी टेक केयर। आरोही प्रजापति जी हंसिए ज़्यादा मत। प्रधान जी हमारी क्लास में आ चुके हैं। 440 वोल्टेज करंट भी आ चुका है। <laughs> इंदर कुमार, पापा की तबीयत, क्या लिखा, पापा की आवाज़, अच्छा पायल की आवाज़ आ रही है। अच्छा आप सभी लोगों को पता नहीं कहाँ कहाँ से आवाज़ें आती हैं, बट मुझे तो यहाँ कुछ भी नहीं आवाज़ें सुनाई देती हैं। Vivek Rajput ji very nice, thank you. Navneet Kumar 440 voltage, अच्छा ओल्ड स्टूडेंट। <laughs> शीतल देवी जी, शीतल देवी जी आपको भी हंसी आ रही है। Brajendra Paswan, Seth ban Yadav, stay banner Kumar, Mahakal Bokaro, 2.0 Kumar Gaurav, oh my god, queen of Hindustan, छोरी नंबर वन। तो चलिए फ्रेंड्स हम भी चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। हमारी तरफ से गुड नाइट, लेकिन आपकी क्लास लगेगी अभी साढ़े नौ बजे, तो मैम के साथ सभी लोग धमाकेदार एंट्री करना। ओके, हमारी तरफ से bye bye, take care, good night.